दीबदान के लिए उम्रेश उतलो दीपो और आतिश पाजी से रोशन हुआ नगर विर्सिंगपूर दीबदान के लिए उम्रेश अलाव में हर रोज अज़ारों की तादाद में लूप बाबा गौबिनाथ विर्सिंगपूर पहुंच रहे हैं महिद्प्रदेश के सतना जले से 32 किलो मीटर दूरी पर बसाई हा गैबिनाथ धाम यहां पिशले पांच दिनों से निरंदर लोग भुलेनाथ का जल अभिशेक करने के लिए पहुंच रहे हैं बीज दिपावली की शाम बाबा गैबिनाथ का मंदर दीपों से जगमगा उठा सारे नगर में कुश्यों के दीपक जल उठेई लोग मा लक्षमी के साथ साथ बाबा गैबिनाथ को दीपदान कर पूर्जा अर्चना किये गए दीपावली का पौरान एक मानताओं का पूजा के अलावा अदिवासी समुदाय दीपावली से देव अनुष्ठान एका जशी तक अपना जंत्र मंत्र पूजा पाट करते हैं अब परंपराय समाप्त होती नजर आ रही है पिछले वर्षों की भाती यहां दर्शन करने आए यादा समुदाय द्वारा रंग बिर अंजबन कमेटी बिर्सिंगपुर के सुनी नूरी जामा मज़ित में छोरों ने किया हाथ साफ लाखों की नगदी के साथ कीमती सामान ले उड़े बदमाच बिर्टिंगपुर सभापुर थाना अंतरगत नगर के सुनी नूरी जामा मज़ित में चोर रातरी के समय चोरी कर परार हो गए जानकारी के मताविक म मज़ित में रखी पेटी में लाखों रुपए नगत पड़े थे और इसके लावा माइक-सिस्तम साहिद कीनकी समान भी लापता है सुबह जब मजजित खोली गई तो पता चला की रात में चोरों ने मजजित में चोरी कर लाखों का सामान पार कर दिया पुस्लिम स्वामदा द्वारा पलिस को सुचना दी गई जिसमें सभापुर्पलिस के उपनीदीक शक आर्बी मिश्रा ने अपने दल के साथ मोके पर पहुचकर मुआयना किया और पंचनामा तयार कर कारवाहिय की जा रही है सद्वारा किया है कि अधान के लिए तो देखें कि यहां पर चोरी की गटना कट गई ती जूट चोरु द्वारा माइक और साउन और फचास पच्पनाजार रुपे नगत दान पेटी से इकाल के लेकर लेकर देगी गई सकते सबसे इसकी सुचना सुवें कर दो हमें साथे पांच वेज़ जब भज फजिर की नमाज होती किसे नाम से कैसे है गया मुखिश्छिस सुनी नूडी जामा मस्जित पिर सिंग भुराइब पहली गटना है समाज के लिए बहुत थी है हसेैनी है किसी भी समाज में ऐसे चोरों का न को जात न पात कोई धर्म होता है जोड से चौर होता है मंदिर मजजी सुरच्च तो नहीं है तो आज को दर्फ पे आम इंसान का क्या होगा तैसाजन से उम्मीद है कि जल्द से जल्द उसके ग्राफ तारी करें हमारा माल पर रामत करेंगे आपका नाम धन्यवाद में आग करताफन में लूंगी नई खबरों के साथ